Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 6 geography का चैप्टर। चैप्टर है Globe, Latitudes And Longitudes. काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है। अब इस बार जो मैं कह रहा हूं काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, तो उसके पीछे कारण भी समझाता हूं मैं आपको। जो लोग Geography स्टार्ट कर रहे हैं पढ़ना, ठीक, बिल्कुल जिन्हें कुछ नहीं पता, एकदम जीरो से जो स्टार्ट कर रहे हैं, क्या latitudes होते हैं, क्या longitudes होते हैं, क्या अर्थ होता है, कैसे चीजें काम करती है, ये आपका फाउंडेशन बनने वाला है यहां से। अभी आप 6th class में हैं, जो लोग कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं और ये वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, तो मैं ये कहूंगा जो जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं वो एकदम सही वीडियो लेक्चर पे आए हैं। क्यों? क्योंकि इस चैप्टर से या फिर मतलब इस, इस चैप्टर में जैसे हम अलग-अलग पार्ट्स पढ़ते जाएंगे वीडियो लेक्चर्स के, तो हर पार्ट में आपको कुछ ना कुछ बेसिक डिटेल्स जानने को मिलेगी। जैसे इस वीडियो लेक्चर में हम एक बेसिक Introduction लेने वाले हैं कि what this chapter is all about, इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, चैप्टर का एक आउटलाइन देने वाला हूं मैं आपको, ठीक है। तो जो बेसिकली मुझे बताना है कि यहां से आपकी Geography की जर्नी स्टार्ट होती है। बड़ा मजा आएगा, Geography बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, एक बहुत कनेक्टेबल सब्जेक्ट है, ठीक है। एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसे आप जीते हो, पढ़ते नहीं हो, एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसे आप जीते हो, तो एक लिविंग सब्जेक्ट है ना Geography, तो, तो उसे पढ़ने के लिए हमें उसके बेसिक्स पता होना चाहिए। और ये जो चैप्टर है Globe, Latitudes And Longitudes, तो ये पूरा का पूरा चैप्टर उस बेसिक के ऊपर ही है। वो बेसिक कैसे काम करती है, क्या चीजें होती है, वो सारी चीजें हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। फाइन। अब सबसे पहला सवाल, Globe क्या होता है? तो जो प्यारे से बच्चे हैं 6th class के, तो आप लोगों ने देखा होगा, क्या आपके घर में, आपके स्कूल में कहीं ना कहीं आपने देखा होगा कि अर्थ जो होता है, हमने भी पिछले चैप्टर में क्या पढ़ा कि पूरा यूनिवर्स है, पूरे यूनिवर्स में हमारा प्लेनेट कौन सा है, हमारा प्यारा अर्थ, ठीक है। अब अर्थ जो है, तो वो अर्थ किस तरह से, मैंने आपको रोटेशन रेवोल्यूशन भी बताया कि अर्थ क्या करता है, अपने उस पे भी, अपनी एक्सिस पे भी घूमता है, एक्सिस क्या होती है ये भी पढ़ेंगे हम, ठीक है। और वो सन को भी क्या करता है, सन के आजू बाजू रिवॉल्व करता है। अब देखो क्या है, तो ये रिवॉल्यूशन, रोटेशन, ये सारी जो अलग-अलग फंक्शंस वो परफॉर्म करता है हमारा अर्थ, ठीक है। अब उसे समझना है तो हमें उसकी एक कॉपी चाहिए रहेगी, कॉपी इन द सेंस कि हमारे, हमारे सामने, आंखों के सामने जब वो चीजें होगी, ठीक है, तो उससे हमें थोड़ा सा क्या लगेगा, हम कनेक्ट कर पाएंगे, पढ़ने में आसानी होगी। तो जैसे आप यहां पे देखेंगे, ये क्या है, ये एक रेप्लिका है। रेप्लिका मतलब एक क्या होता है, एक कॉपी बनाई हमने। किसकी कॉपी बनाई है हमने? हमने कॉपी बनाई है अर्थ की। अर्थ कुछ इसी तरह से होता है, जैसे आपको पिछले चैप्टर में क्या होता है कि एकदम गोल नहीं होता, वो क्या होता है, दोनों पोल्स पे थोड़ा सा फ्लैटेंड रहता है, ठीक है। तो थोड़ा सा क्या होता है, जियोइड शेप होता है उसका, अर्थ का, पढ़ा था हमने पिछले चैप्टर में। तो जो जियोइड शेप होता है ना अर्थ का, मतलब एकदम पूरा परफेक्ट सर्कल नहीं होता है, पोल्स से थोड़ा सा दबा हुआ रहता है। लेकिन हम Globe में उसे परफेक्ट सर्कल की तरह देखेंगे और हम Globe के थ्रू देखने की कोशिश करेंगे कि क्या-क्या अर्थ के ऊपर है, अर्थ कितनी प्यारी चीज है, ठीक है। अब अर्थ की आप जैसे रेप्लिका बनाते हो तो Globe जो होते हैं, ये आ गया हमारे पास में Globe. तो Globe क्या होते हैं, बड़े भी होते हैं, छोटे ग्लोब्स भी होते हैं, सारी चीजें होती है। और उसके साथ साथ में क्या होता है, जैसे अब अर्थ घूमता है, हम सुनते हैं ना अर्थ घूमता है, तो Globe में आप क्या कर सकते हो, उसको स्पिन कर सकते हो, देख सकते हो स्पिन करके कि हाँ किस तरह से रोटेट करता है, ठीक है। उसके बाद में फिर अगर आप देखोगे तो ओशियंस जो है तो उसी साइज में ओशियंस बनाए गए हैं, उसी साइज में क्या बनाई दूसरी कंट्री, उसी साइज में मतलब है नहीं कि इंडिया तो इतना बड़ा है और Globe में तो इतना छोटा है, तो आप बोल रहे हो उसी साइज में कैसे बनाया। उसी साइज में मतलब क्या है कि इंडिया और जैसे चाइना का आप साइज रेफरेंस देखोगे तो उसी रेशियो में चीजें बनाई जाती है Globe पे। अब Globe ऐसे भी होते हैं, कुछ बलून वाले ग्लोब्स होते हैं, बलून वाले इंटरेस्टिंग होते हैं बहुत, उसे आप क्या करोगे, उसे आप उसमें हवा डालते हो आप तो वो फूल के क्या बन जाता है, Globe बन जाता है। फिर हवा निकाल देते हो तो वापस एक छोटा सा बलून बन जाएगा, आप जेब में रख सकते हो, तो आप दुनिया आपके जेब में। तो इस तरह से क्या है, बड़े इंटरेस्टिंगली Globe जिसने भी इन्वेंट किया है तो उसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, अर्थ की अंडरस्टैंडिंग को क्या कर सकते हैं और बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे चैप्टर का नाम क्या है, Globe latitudes And Longitudes. तो हम जो स्टार्ट करेंगे अर्थ को समझना कि अर्थ में क्या-क्या होता है, कैसे होता है, वो हम latitudes और longitudes की मदद से समझना स्टार्ट करेंगे, ठीक। Latitudes क्या होते हैं ये मैं कॉम्प्रिहेंसिवली बताऊंगा आपको, ठीक है। और longitudes क्या होते हैं ये भी एकदम पूरी तरह से अच्छी तरह से पढ़ेंगे। अभी ऐसे समझ लो, जो सीधे रहेंगे एक्सिस, जैसे यहां से जो एक्सिस चलेंगे वो longitudes, लॉन्ग लॉन्ग longitudes, लेटा हुआ लैटिट्यूड, ठीक है। अब ये लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड चैप्टर के नाम में क्यों आया है, उसकी सिग्निफिकेंस क्या है, ठीक है। सिग्निफिकेंस समझाता हूं मैं आपको। जैसे मैंने कहा कि मैं इंडिया में रहता हूं, अब किसी ने Globe में यही नहीं पता किसी को इंडिया कहां, किसी को यही नहीं पता है कि इंडिया कहां है, तो बस घूमते रहेगा घूमते रहेगा, उसे इंडिया नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मैं ये बताता हूं कि इंडिया का लैटिट्यूडनल डिग्री, मतलब इंडिया इस लैटिट्यूड पे है, सॉरी इस लॉन्गिट्यूड पे है, इस लैटिट्यूड पे है, तो वो क्या हो जाएगा, आपको चीजों को देखने में आसानी होगी, ठीक है, अच्छा लोकेट करने में आसानी होगी। तो latitudes longitudes जो होते हैं उनकी सिग्निफिकेंस होती है, वो सिग्निफिकेंस कैसे क्या काम करती है, तो इस पूरे चैप्टर में हम वही समझने वाले हैं। ये एक बेसिक Introduction वीडियो है, ठीक है। तो मैं आपको एक बेसिक Introduction देने वाला हूं कि इस चैप्टर में क्या-क्या सारी चीजें हैं। चिंता मत करो, गिरेगा नहीं ये हाथ में से, ठीक है। आप सोच रहे हैं कि सर ने इसे उल्टा कर दिया है, शायद ये गिर भी सकता है, लेकिन उसे रख देते हैं वापस हम। आगे देखिए क्या है, तो जो मेन चीज है इस वीडियो लेक्चर की, what we are going to study in this chapter, what this chapter is all about, क्या क्या है इस चैप्टर में। देखो तो बेसिक फीचर, ये सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर रहेगा। बेसिक फीचर में हम एक्सिस क्या होते हैं, पोल्स क्या होते हैं, latitudes क्या होते हैं, longitudes क्या होते हैं, ठीक है, हेमिस्फीयर, ये सारी चीजें समझने वाले हैं। फाइन। फिर उसके बाद में देखेंगे इंपॉर्ट, और ये इंटरेस्टिंग वे में पढ़ेंगे बड़ी, ठीक। फिर उसके बाद में important parallels of latitudes. Parallel मतलब क्या है, देखो ये अर्थ है, अर्थ में लेटा हुआ लैटिट्यूड, अभी जितना बताया, तो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट latitudes हैं वो सारा सब कुछ हम पढ़ेंगे इस वीडियो लेक्चर में, आ, ये, इस टॉपिक में मतलब। फिर heat zones of the earth, अब अर्थ में क्या अलग-अलग हीट जोन होते हैं, ये हीट जोन क्या होते हैं, ठीक है। हीट जोन किस हिसाब से बनते हैं, सनलाइट के हिसाब से, कि अर्थ में कहां कितनी सनलाइट जा रही है। पोल्स पे सनलाइट कम जाती है तो वहां पे हीट जोन जो रहेगा वो अलग रहेगा। तो ये कौन-कौन से हीट जोन्स हैं, इन सारे हीट जोन्स को भी हम क्या करेंगे, एक स्पेसिफिक वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं।
जैसे आपकी बुक में जैसे हमने जो चैप्टर वन कंप्लीट करके आए ना, जैसे जैसे टॉपिक्स हैं वैसा वैसा एक्सप्लेनेशन चलेगा। फिर क्या है, व्हाट आर longitudes, latitudes तो समझ लिया आपने। फिर लॉन्ग लॉन्ग क्या होते हैं, लॉन्गिट्यूड्स होते हैं। तो ये लॉन्गिट्यूड्स क्या है, कैसे काम करते हैं, वो समझेंगे हम। फिर लॉन्गिट्यूड और टाइम, ये दोनों भाई बहन है, हम्म, ठीक है। लॉन्गिट्यूड्स और टाइम के बीच में क्या रिलेशन है वो समझेंगे हम, ठीक है। फिर क्या है, why do we have standard meridian, ठीक है, स्टैंडर्ड टाइम, स्टैंडर्ड मेरिडियन से स्टैंडर्ड टाइम निकल के आता है, तो स्टैंडर्ड मेरिडियन क्या चीज है, ठीक है, उससे स्टैंडर्ड टाइम क्या चीज होती है। तो जो जितने भी कंफ्यूजन है, छोटे छोटे बड़े बड़े, सभी कंफ्यूजन को हम इस चैप्टर में खत्म करने वाले हैं। और उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपके जो एनसीईआरटी क्वेश्चंस हैं उनके सोल्यूशंस, सारा सब कुछ एक ही चैप्टर में जो भी दिया है कंपैक्ट तरह से पढ़ने वाले हैं। आई होप आपको समझ में आएगा हम इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ेंगे। अभी भी किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.